हेलो विद्यार्थियों, आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे प्रायिकता के बारे में। आइए कुछ कथनों पर विचार करते हैं। जैसे आज वर्षा होने की बहुत अधिक संभावना है। इस वर्ष बारहवीं कक्षा का परिणाम काफ़ी अच्छा रहने की आशा है। संभवतः भारत कल होने वाला मैच जीतेगा। मौसम विभाग का अनुमान है कि इस वर्ष मानसून सामान्य रहेगा। इन सभी कथनों में परिणाम के साथ अनिश्चितता जुड़ी है। वर्षा हो भी सकती है और नहीं भी। परिणाम अच्छा भी आ सकता है, लेकिन ख़राब भी निकल सकता है। मानसून कई बार सारे पूर्वानुमानों को झुठला देता है। भारत मैच जीत सकता है, लेकिन हार भी सकता है। अब प्रश्न उठता है कि क्या इन घटनाओं के साथ जुड़ी इस अनिश्चितता की सही सही गणना की जा सकती है? क्या इस अनिश्चितता को मापा जा सकता है? और क्या इस माप को किसी संख्या से प्रकट किया जा सकता है? हाँ, हम इस अनिश्चितता को माप सकते हैं और इसे संख्या से प्रकट भी कर सकते हैं। और यह संख्या जो इस अनिश्चितता की माप को प्रकट करती है, यही इस घटना की प्रायिकता होती है। इस प्रकार प्रायिकता वह संख्या है जो किसी घटना के होने या न होने की संभावना को प्रदर्शित करती है। आइए अब सीखते हैं इस अनिश्चितता की गणना करना। इसके लिए कुछ संबंधित बातों की जानकारी आवश्यक है। विश्व में सामान्यतः दो तरह के प्रयोग होते हैं। एक तो वे जिन्हें बार बार समान परिस्थितियों में दोहराने पर हमें एक सा परिणाम मिलता है। जैसे हम गेंद को चाहे जितनी बार उछालें, गेंद हमेशा नीचे ही आती है। त्रिभुज चाहे जिस प्रकार का हो, उसके कोणों का योग हमेशा 180 अंश होता है। लेकिन अगर हम एक सिक्के को उछालें तो क्या हर बार हमें एक सा ही परिणाम मिलता है? नहीं, कभी हेड आता है तो कभी टेल। इस प्रकार के परिणाम जिन्हें समान परिस्थितियों में दोहराने पर हमें विभिन्न परिणाम मिलते हैं, परिणाम बदल सकते हैं, परंतु सभी परिणाम हमें पता होते हैं, हमें ज्ञात होते हैं। जैसे सिक्के के उछालने में सभी संभावित परिणाम हमें ज्ञात हैं, हेड आएगा या टेल, परंतु क्या आएगा ये अनिश्चित है, ये हमें पता नहीं होता। इस प्रकार के प्रयोग प्रायिकता में यादृच्छिक प्रयोग कहे जाते हैं।
वे प्रयोग जिन्हें समान परिस्थितियों में दोहराने पर परिणाम बदल सकते हैं और सभी संभावित परिणाम हमें ज्ञात हों, यादृच्छिक प्रयोग कहते हैं। इस चर्चा में आगे जब कभी हम प्रयोग की बात करेंगे तो उससे हमारा तात्पर्य यादृच्छिक प्रयोग से ही होगा। जैसे सिक्के का उछालना एक प्रयोग है। ये एक पासा है, ये एक घनाकार आकृति है जिसके छह बराबर फलक हैं। पासे का लुढ़काना एक प्रयोग है। सभी छह संभावित परिणाम हमें पहले से ही ज्ञात हैं। एक से लेकर छह तक की संख्याओं में से कोई भी संख्या ऊपर आ सकती है, लेकिन कौन सी संख्या आएगी ये हमें ज्ञात नहीं है। किसी प्रयोग को एक बार करना एक प्रयास यानी एक ट्रायल कहा जाता है, और किसी प्रयोग को करने पर जो नतीजे निकल सकते हैं उन्हें हम परिणाम कहते हैं। जैसे सिक्के को उछालने में हेड का आना या टेल का आना एक परिणाम है। पासे को लुढ़काने में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः इन संख्याओं में से किसी एक संख्या का आना एक परिणाम है। यहाँ एक बात समझ लेना ज़रूरी है, पासा एक घनाकार आकृति है जिसके सभी छह फलक समान हैं। इसमें सभी छह संख्याओं के आने की संभावना भी समान है। इसी प्रकार सिक्के के उछालने में हेड या टेल आने की संभावनाएँ भी समान हैं। इस प्रकार ऐसे परिणाम जिनके आने की संभावनाएँ समान होती हैं, इन्हें हम सम संभाव्य परिणाम कहते हैं। आइए अब सिक्का उछालने के परिणामों को एक समुच्चय के रूप में लिखते हैं। सिक्का उछालने के संभावित परिणाम हैं हेड और टेल। हेड और टेल को जब हम समुच्चय के रूप में लिखते हैं तो हमें मिलता है हेड प्रदर्शित करता है एच और टी प्रदर्शित करता है टेल को। इस समुच्चय को हम सामान्यतः एस से प्रदर्शित करते हैं और यह समुच्चय जो किसी प्रयोग के सभी संभावित परिणामों को समाहित करता है उसे हम इस प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि या सैंपल स्पेस कहते हैं। इसी प्रकार इस समुच्चय के सदस्यों की कुल संख्या को हम प्रदर्शित करते हैं एन एस से। यहाँ पर कुल सदस्यों की संख्या है दो।
आइए अब पासा लुढ़काने के प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि लिखते हैं। पासे पर कुल संख्याएँ हैं एक, दो, तीन, छः, चार और पाँच। अर्थात कुल संभावित परिणाम हो सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। इन्हें हम समुच्चय के रूप में लिखें तो प्रतिदर्श समष्टि एस बराबर हमें मिलता है एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। और इस प्रतिदर्श समष्टि के सदस्यों की संख्या यानी एन एस यह बराबर है छः। इस प्रकार प्रतिदर्श समष्टि किसी प्रयोग के सभी संभव परिणामों को समाहित करने वाला समुच्चय होता है। पासा लुढ़काने के प्रयोग के संभावित परिणाम हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच या छः। इन परिणामों में से कोई एक परिणाम या एक से अधिक परिणाम मिलकर एक घटना बनाते हैं। जैसे हम चार को लें, चार का आना एक घटना है। ध्यान दीजिए, चार एक परिणाम भी है, अर्थात यह घटना केवल एक परिणाम से मिलकर बनी है। ऐसे ही विषम संख्या का आना, अर्थात एक, तीन या पांच का आना भी एक घटना है जो तीन अलग परिणामों से मिलकर बनी है, अर्थात एक, तीन या पांच में से किसी संख्या का आना। आइए अब देखते हैं कि किसी प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि और उसकी घटनाओं में क्या संबंध है। एस बराबर एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। इससे जुड़ी एक घटना है पासे पर सम संख्या का आना। सम संख्याएँ हैं दो, चार और छः। इसी से जुड़ी एक और घटना है अभाज्य संख्या का आना। प्रतिदर्श समष्टि में अभाज्य संख्याएँ हैं दो, तीन और पांच। इसका समुच्चय बनता है दो, तीन, पांच। एक और घटना है विषम संख्या का आना। विषम संख्याएँ हैं एक, तीन और पांच। क्या इन तीनों समुच्चयों में और प्रतिदर्श समष्टि के समुच्चय में कोई विशेष संबंध है? हाँ, अगर हम ध्यान से देखें तो हम पाते हैं कि ये तीनों ही समुच्चय प्रतिदर्श समष्टि एस के उपसमुच्चय हैं। इनके सभी सदस्य समुच्चय एस के अंदर भी मौजूद हैं। इस प्रकार निष्कर्ष निकलता है कि घटनाएँ ए, बी और सी तीनों ही प्रतिदर्श समष्टि एस के उपसमुच्चय हैं।
किसी प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि का प्रत्येक उपसमुच्चय एक घटना या इवेंट होती है। आइए अब पासा लुढ़काने के प्रयोग की कुछ घटनाओं पर विचार करते हैं। घटना है ई और यह घटना है पासे पर दो का आना। अगर हम इस घटना ई का समुच्चय लिखें तो समुच्चय हमें मिलता है और इस घटना के समुच्चय के सदस्यों की संख्या है एक। इस एक संख्या को हम इस घटना के अनुकूल परिणाम कहते हैं। किसी घटना के होने की संभावना की माप उस घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या और उस प्रयोग के कुल सम संभाव्य परिणामों की संख्या के अनुपात के बराबर होती है। अर्थात किसी घटना ई की प्रायिकता, जिसे हम पी ई से प्रदर्शित करते हैं, यह बराबर होती है घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल सम संभाव्य परिणामों की संख्या। घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या है एन ई और प्रतिदर्श समष्टि एस के कुल सदस्यों की संख्या है एन एस और घटना ई की प्रायिकता पी ई बराबर होगी एन ई बटे एन एस के। अब एक समस्या पर विचार करते हैं। एक पासे को एक बार लुढ़काया जाता है। प्रायिकता ज्ञात कीजिए सम संख्या आने की, तीन के गुणज आने की। पहले बात करते हैं सम संख्या आने की प्रायिकता ज्ञात करने की। पासे को लुढ़काने के प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि है S बराबर एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। अर्थात कुल सम संभाव्य परिणाम एन एस बराबर हैं छः। घटना ई है सम संख्या का आना। पासे पर कुल सम संख्याएँ हैं दो, चार और छः। इस प्रकार घटना का समुच्चय है ई बराबर दो, चार और छः। एन ई अर्थात अनुकूल परिणामों की संख्या है तीन। इस घटना ई की प्रायिकता होगी पी ई बराबर अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल सम संभव परिणामों की संख्या। अनुकूल परिणाम है एन ई और कुल संभाव्य परिणाम है एन एस। एन ई का मान है तीन और एन एस है छः, जिससे हमें इस घटना की प्रायिकता मिलती है एक बटे दो।
अब हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है तीन के गुणज आने की। अब क्योंकि प्रयोग समान है, अतः प्रतिदर्श समष्टि भी समान होगा। इसके सदस्य हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः और कुल सदस्य संख्या भी वही होगी, अर्थात एन एस बराबर छः। अब अगर तीन के गुणज आने की घटना को हम ई से प्रदर्शित करें तो ई का समुच्चय लिखते हैं। प्रतिदर्श समष्टि में तीन के गुणज हैं तीन और छः, तो घटना के समुच्चय के सदस्य होंगे तीन और छः। घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या एन ई बराबर है दो। हम जानते हैं प्रायिकता पी ई बराबर है अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल संभावित परिणामों की संख्या बराबर होगा दो बटे छः, अर्थात पासे पर तीन के गुणज आने की प्रायिकता हमें मिलती है एक बटे तीन। आइए इसी प्रयोग में एक और घटना की प्रायिकता ज्ञात करते हैं। घटना है पासे पर संख्या आठ का आना। प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि है एस और कुल समसंभाव्य परिणाम है छः। घटना ई है आठ का आना। इस घटना ई का समुच्चय अगर हम लिखें तो हम पाते हैं कि प्रतिदर्श समष्टि में कोई भी संख्या आठ नहीं हो सकती, क्योंकि पासे के किसी भी फलक पर आठ नहीं है। इसलिए यह समुच्चय एक रिक्त समुच्चय होगा, यानी इस समुच्चय के अंदर कोई सदस्य नहीं होगा। तो एन ई यानी घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या शून्य होगी। हमने अभी देखा है पासे के किसी भी फलक पर आठ नहीं है, इसलिए प्रतिदर्श समष्टि में भी कोई संख्या आठ नहीं है।
अब जब हम इस घटना ई का समुच्चय लिखते हैं तो इसमें कोई सदस्य नहीं होता, यानी ये एक रिक्त समुच्चय है जिसे हम एक ग्रीक अक्षर फाई से निरूपित करते हैं और इस घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या एन ई बराबर होगी शून्य, क्योंकि इस समुच्चय में कोई सदस्य नहीं है और इसकी प्रायिकता पी ई बराबर होगी शून्य बटे छः अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल सम संभाव्य परिणामों की संख्या, अर्थात प्रायिकता है शून्य। ऐसी घटनाएँ जिनकी प्रायिकता यानी होने की संभावना की माप शून्य हो, असंभव घटनाएँ होती हैं। हम कह सकते हैं कि ऐसी घटना जिसके घटित होने की प्रायिकता शून्य हो, असंभव घटना होती है, यानी इम्पॉसिबल इवेंट होती है। या हम कह सकते हैं कि असंभव घटना की प्रायिकता शून्य होती है। आइए इस घटना का समुच्चय लिखते हैं। प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि है वही एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और इसके सदस्यों की संख्या छः। अब घटना ई है सात से कम अंक का आना। घटना ई का समुच्चय लिखने में हम पाते हैं कि पासे के ऊपर जितनी भी संख्याएँ हैं वे सभी सात से कम हैं, अर्थात एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः सभी अनुकूल परिणाम हैं। घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या है छः और इस घटना पी की प्रायिकता पीई बराबर होगी एन ई अर्थात अनुकूल परिणामों की संख्या बटे एन एस कुल संभावित परिणामों की संख्या। घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या है छः और कुल संभावित परिणाम भी छः हैं और प्रायिकता हमें मिलती है एक। ऐसी घटनाएँ जिनके होने की संभावना की माप या प्रायिकता एक हो, निश्चित घटनाएँ होती हैं।
ऐसी घटना जिसके घटित होने की प्रायिकता एक हो, निश्चित घटना होती है, या हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि एक निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है। अब एक और घटना पर विचार करते हैं। ई किसी प्रयोग से संबंधित कोई घटना है। इस घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या है m। इस घटना ई के अनुकूल परिणामों की संख्या है m। N इस प्रयोग से संबंधित कुल संभव परिणामों की संख्या है। और अब हम जानते हैं कि अगर अनुकूल परिणामों की संख्या है m और कुल संभव परिणामों की संख्या है n, तब घटना E की प्रायिकता PE बराबर होगी m बटे n के। जब घटना के अनुकूल परिणामों को चुनने की बात आती है, हम इन्हें कहाँ से चुनते हैं? निश्चय ही घटना के अनुकूल परिणामों को हम चुनते हैं प्रयोग की प्रतिदर्श समष्टि से। इसलिए यह स्पष्ट है कि अनुकूल परिणामों की संख्या कभी भी प्रतिदर्श समष्टि के सदस्यों की संख्या से अधिक नहीं हो सकती। यानी m अनुकूल घटना के अनुकूल परिणामों की संख्या हमेशा प्रतिदर्श समष्टि के कुल सदस्यों की संख्या n से कम होगी या उसके बराबर हो सकती है। इसे अगर हम n से भाग दें तो हमें मिलता है m बटे n हमेशा कम होगा एक से या उसके बराबर। अब हम ये भी जानते हैं कि m बटे n घटना E के घटित होने की प्रायिकता है, अर्थात यह होगी हमेशा एक से कम या उसके बराबर। और किसी घटना की प्रायिकता शून्य से कम भी नहीं हो सकती। अब निष्कर्ष निकलता है कि किसी घटना ई के घटित होने की प्रायिकता शून्य से एक तक कोई संख्या होती है। अब सीखते हैं किसी घटना के घटित न होने की प्रायिकता ज्ञात करना। किसी प्रयोग के कुल संभव परिणामों की संख्या है n।
ई है, ई प्रदर्शित करता है घटना का होना। एम प्रदर्शित करता है ई के अनुकूल परिणामों की संख्या को। ई बार प्रदर्शित करता है घटना का न होना। बार से हमारा यहाँ पर अर्थ है ई के ऊपर जो एक छोटी सी रेखा आप देख रहे हैं, इसे हम बार कहते हैं। ई बार प्रदर्शित कर रहा है घटना के न होने को, और हमें इसी ई बार जो घटना है इसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है। कुल परिणाम है एन, घटना के अनुकूल परिणाम है एन, इसलिए घटना के न होने के अनुकूल परिणाम होंगे एन घटा एम, अर्थात घटना के न होने के अनुकूल परिणामों की संख्या एन घटा एम होगी और ई बार की प्रायिकता होगी एन घटा एम बटे एन, अर्थात अनुकूल परिणामों की संख्या एन घटा एम और एन यानी कुल संभाव्य परिणामों की संख्या। इसे हम अलग-अलग भाग दें तो हमें मिलता है एक घटा एम बटे एन, और हम जानते हैं कि एम बटे एन है ई के घटित होने की प्रायिकता। हमें संबंध मिलता है ई के घटित न होने की प्रायिकता बराबर एक घटा ई के घटित होने की प्रायिकता। यहीं से एक निष्कर्ष हमें और प्राप्त होता है, ई बार के घटित होने की प्रायिकता पी ई बार को अगर हम बाएँ पक्ष में लाएँ तो हम पाते हैं कि किसी घटना के घटित होने की प्रायिकता और उसके घटित न होने की प्रायिकता का जोड़ हमेशा एक होता है। आइए इन दो घटनाओं पर थोड़ा और विचार करें। सिक्के को उछालने में हेड आने का अर्थ है कि टेल नहीं आएगा। अगर टेल आता है तो यह निश्चित है कि हेड नहीं आएगा। पासे को लुढ़काने में अगर पासे के ऊपर एक सम संख्या आना एक घटना है तो इसका सीधा सा अर्थ है कि विषम संख्या नहीं आ सकती। अर्थात एक घटना के घटित होने का अर्थ निकल रहा है कि दूसरी घटना घटित नहीं हो रही है।
ऐसी घटनाओं को हम पूरक घटनाएँ कहते हैं। यदि किसी प्रयोग में ई एक घटना है तो वह घटना जो ई के नए घटने पर घटित होती है, ई की पूरक घटना होती है, जिसे हम ई बार से प्रदर्शित करते हैं। किसी पूरक घटना की प्रायिकता ज्ञात करना कुछ समस्याओं में हमारे लिए बहुत अधिक सहायक होता है। आइए एक समस्या पर विचार करते हैं। तीन पासों को एक साथ लुढ़काया जाता है। ऊपर आने वाली संख्याओं का योग कम से कम पाँच होने की प्रायिकता ज्ञात करो, अर्थात संख्याओं का योग पाँच हो या उससे ज़्यादा। पाँच से ज़्यादा क्या-क्या योग संभव है? अधिकतम योग संभव है 18। पाँच से लेकर 18 तक कोई भी योग संभव है। इस घटना का समुच्चय अगर हम लिखना चाहें तो यह एक अत्यंत कठिन कार्य है। फिर उनको गिनना। लेकिन अगर हम इसके दूसरे पक्ष को सोचें, पाँच या उससे अधिक योग का आना एक घटना है, इसकी पूरक घटना क्या हो सकती है? पाँच से कम योग का आना। आइए देखते हैं। एक पासे पर कुल संख्याएँ हैं छः, और जब हम तीन पासों को एक साथ लुढ़काएँगे तो कुल संयोग हमें मिल, मिलेंगे छः गुणा छः गुणा छः, यानी कुल संभव परिणाम है 216। संख्याओं का योग कम से कम पाँच आना, इस घटना को हम प्रदर्शित कर रहे हैं ई से। घटना ई की पूरक घटना ई बार, आइए देखते हैं। ई बार प्रदर्शित करता है संख्याओं का योग पाँच से कम आना। अब हम पाते हैं कि न्यूनतम योग हो सकता है तीन, क्योंकि तीनों पासों पर संख्याएँ हैं एक, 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 और पाँच से कम जो योग संभव हैं वो हैं तीन और चार। और तीन और चार योग के संयोगों को लिखना एक आसान कार्य है। तो आइए आसान काम करते हैं। पहला संयोग हमें मिलता है कि तीनों पासों पर एक है।
पहले दो पासों पर एक, लेकिन तीसरे पासे पर दो। पहले पासे पर एक, दूसरे पर दो, तीसरे पर एक, पहले पर दो, दूसरे पर एक, तीसरे पर एक। तो ई बार के समुच्चय में कुल सदस्य संख्या है एक, दो, तीन और चार। अर्थात घटना ई बार के अनुकूल परिणामों की संख्या हमें मिलती है चार, यानी एन ई बार बराबर है चार के। तो घटना ई बार की प्रायिकता पी ई बार बराबर होगी घटना ई बार के अनुकूल परिणामों की संख्या, अर्थात एन ई बार बटे एन एस। और घटना ई बार की प्रायिकता हमें मिलती है चार बटे दो सौ सोलह। अब प्रयोग करते हैं उस संबंध का जो अभी हमने पूरक घटनाओं की प्रायिकता ज्ञात करने में प्राप्त किया था। ये है पी ई बराबर एक घटा ई बार की प्रायिकता। ई बार की प्रायिकता हमें ज्ञात है, यह है चार बटे दो सौ सोलह। इसे अब अगर हम एक में से घटा दें तो हमें मिलता है दो सौ बारह बटे दो सौ सोलह, यानी तिरपन बटे चौवन। इस प्रकार हम पाते हैं कि कई बार कुछ विशेष समस्याओं में किसी घटना के होने की प्रायिकता ज्ञात करने की अपेक्षा यह आसान होता है कि हम उसके ना होने की प्रायिकता ज्ञात करें और होने की प्रायिकता को हम एक में से ना होने की प्रायिकता को घटाकर निकाल सकते हैं। आज इस चर्चा में हमने जाना एक यादृच्छिक प्रयोग क्या होते हैं, एक सरल घटना क्या होती है, असंभव घटना, निश्चित घटना क्या होती है, पूरक घटनाएँ क्या होती हैं, प्रतिदर्श समष्टि क्या होती है, इनके समुच्चय हम कैसे लिखते हैं और उनका प्रयोग कर हम इनकी प्रायिकता कैसे ज्ञात करते हैं। अब आप इन सभी का प्रयोग कर अपनी पाठ्यपुस्तक के प्रश्नों को हल करें, अपनी समस्याओं के बारे में अपने अध्यापक से विचार विमर्श करें और हमें लिखें।